जय सिया राम, जय जय राम। मेघनाद सुनि श्रवण अस गढ़ पुनि छेकाई। उतर्यो वीर दुर्ग तै सन्मुख चल्यो बजाई। मेघनाद ने कानों से ऐसा सुना कि वानरों ने आकर फिर किले को घेर लिया है। तब वह वीर किले से उतरा और डंका बजाकर उनके सामने चला। जय सिया राम, जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवऊँ सुदशरथ अजिर बिहारी। कहाँ कौशलाधीश दो भ्राता, धनवी सकल लोक विख्याता। कहाँ नल नील दुविद सुग्रीवा, अंगद हनुमंत बल सीवा। मेघनाद ने पुकार कर कहा, समस्त लोकों में प्रसिद्ध धनुर्धर कौशलाधीश दोनों भाई कहाँ हैं? नल नील द्विविद सुग्रीव और बल की सीमा अंगद और हनुमान कहाँ हैं? कहाँ विभीषण भ्राता द्रोही, आज सब ही हटि मारऊं ओही। अस कही कठिन बान संधाने, अतिशय क्रोध श्रवण लगिताने। भाई से द्रोह करने वाला विभीषण कहाँ है? आज मैं सबको और उस दुष्ट को तो हठपूर्वक यानी अवश्य ही मारूँगा। ऐसा कहकर उसने धनुर धनुष पर कठिन बाणों का संधान किया और अत्यंत क्रोध करके उसे कान तक खींचा। सर समूह सो छाड़े लागा, जनु सपक्ष धावही बहु नागा। जहाँ तहाँ परत देखियहि बानर, सन्मुख होइन सके तेहि अवसर। वह बाणों के समूह छोड़ने लगा, मानो बहुत से पंख वाले सांप दौड़े जा रहे हों। जहाँ तहाँ वानर गिरते दिखाई पड़ने लगे, उस समय कोई भी उसके सामने न हो सके। जहाँ तहाँ भागी चले कपिरीछा, बिसरी सबही युद्ध कै ईछा। सो कपि भालु न रन मह देखा, कीने जेहिन प्राण अवशेषा। रीस बानर जहाँ तहाँ भाग चले, सबको युद्ध की इच्छा भूल गई। रणभूमि में ऐसा एक भी बानर या भालू नहीं दिखाई पड़ा जिसको उसने प्राण मात्र अवशेष न कर दिया हो, अर्थात जिसके केवल प्राण मात्र ही न बचे हों, बल पुरुषार्थ सारा जाता न रहा हो। दस दस सर सब मारेसी परे भूमि कपि वीर, सिंहनाद करि घर जा मेघनाद बल धीर। फिर उसने सबको दस दस बाण मारे, वानर वीर पृथ्वी पर गिर पड़े। बलवान और धीर मेघनाथ सिंह के समान नाद करके गरजने लगा। जय सिया राम, जय जय राम, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। देखी पवन सुत कटक बिहाला, क्रोधवंत जनु घायउ काला। महाशैल एक तुरत उपारा, अतिरिस मेघनाद पर डारा। सारी सेना को बेहाल यानी व्याकुल देखकर पवन सुत हनुमान क्रोध करके ऐसे दौड़े, मानो स्वयं काल दौड़ा आता हो। उन्होंने तुरंत एक बड़ा भारी पहाड़ उखाड़ लिया और बड़े ही क्रोध के साथ उसे मेघनाद पर छोड़ा। आवत देखी गयउ नभ सोई, रथ सारथी तुरग सब खोई। बार बार पचार हनुमाना, निकट न आव मरुम सो जाना। पहाड़ को आते देखकर वह आकाश में उड़ गया। उसके रथ सारथी और घोड़े सब नष्ट हो गए, अर्थात चूर चूर हो गए। हनुमान जी उसे बार बार ललकारते हैं, पर वह निकट नहीं आता, क्योंकि वह उनके बल का मर्म जानता था। रघुपति निकट गयो घन नादा, नाना भांति करे सी दुर्बादा। अस्त्र शस्त्र आयुध सब डारे, कौतुक कहीं प्रभु काटि निवारे। तब मेघनाथ श्री रघुनाथ जी के पास गया और उसने यानी उनके प्रति अनेकों प्रकार के दुर्वचनों का प्रयोग किया। फिर उसने उन पर अस्त्र शस्त्र तथा सब हथियार चलाए। प्रभु ने खेल में ही सबको काट कर अलग कर दिया। देखी प्रताप मूढ़ खिसियाना, करे लाग माया विधि नाना। जिमि को करे गरुण सै खेला, डर पावे गही स्वल्प सपेला। श्री राम जी का प्रताप यानी सामर्थ्य देखकर वह मूर्ख लज्जित हो गया और अनेकों प्रकार से माया करने लगा। जैसे कोई व्यक्ति छोटा सा सांप का बच्चा हाथ में लेकर गरुड़ को डरावे और उससे खेल करे। जासु प्रबल माया बस शिव बिरंचि बड़ छोट, ताहि दिखावई निशिचर निज माया मति खोट। सियावर राम जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु सुदशरथ अजिर बिहारी।